हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है इस चैनल में। दोस्तों, आज हम लोग क्लास टेंथ के कार्बन तथा उसके यौगिक इस चैप्टर से कुछ MCQ क्वेश्चंस को देखेंगे, जो आप लोग के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, ठीक है। तो देख लेते हैं, इनमें से कौन पदार्थ केवल कार्बन से बने नहीं है? तो ये ऑक्सीजन हो जाएगा। सरलतम हाइड्रोकार्बन है, मीथेन हो जाएगा, ठीक है। किस जल में साबुन सफाई के लिए बेहतर परिमाण देता है? मृदु जल में देता है, ठीक है। आगे देखिए, एल्केन की तुलना में एल्कीन होता है, तो ये जो अधिक क्रियाशील होता है, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड समूह कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा, ठीक है। एलपीजी में कौन सा कार्बनिक पदार्थ होता है? तो ब्यूटेन होता है, ठीक है। सल्फ्यूरिक अम्ल का अनुसूत्र क्या है? तो H two S O four, यानी कि H two S O four ये जो है ये सल्फ्यूरिक अम्ल का सूत्र है, अनुसूत्र है, ठीक है। ये याद कर लीजिए दोस्तों, ये याद कर लीजिएगा तो एग्जाम में आप देखने पर ही समझ में आ जाएगा कि यही सूत्र है, ठीक है। इस प्रकार के सवाल एग्जाम में बनते हैं दोस्तों, ठीक है। एल्काइन में दो कार्बन परमाणु के बीच कितने आबंध होते हैं? तो इसका जो सही आंसर है बी करेक्ट हो जाएगा, यानी कि तीन। C N H two N plus two किसका सामान्य सूत्र है? तो ये एल्केन का सामान्य सूत्र है। कार्बन का सबसे कठोरतम अपरूप कौन है? तो हीरा हो जाएगा, है ना। बेंजीन का सूत्र क्या है? तो बेंजीन का जो सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। वायुमंडल में सी ओ टू गैस की उपस्थिति है, तो ये दोस्तों जीरो दशमलव जीरो थ्री परसेंट होता है, यानी कि आपका सी करेक्ट हो जाएगा, है ना। अक्रिय तत्व कौन है? तो हीलियम अक्रिय तत्व है दोस्तों। किसी सॉरी किसी कार्बनिक यौगिक में उपस्थित वह समूह जिस पर यौगिक का रासायनिक गुणधर्म निर्भर करता है, उस यौगिक का क्या कहलाता है दोस्तों? क्रियाशील समूह कहलाता है, याद रखिएगा। ऑक्सीजन की संयोजकता कितनी है? तो ये दोस्तों दो है। कार्बन वही सेम टू सेम क्वेश्चन, इसका आंसर भी हो जाएगा, है ना। एथेन का आणविक सूत्र सी टू एच सिक्स है, इनमें एक खाली स्थान दिया गया है, तो ये इस खाली स्थान पर होगा सात संयोजकता आबंध है, ठीक है। कौन सा कार्बन यौगिक सबसे अधिक क्रियाशील है? तो दोस्तों ये सी टू एच फोर है, यानी कि सी करेक्ट हो जाएगा। हीरा और ग्रेफाइट कार्बन के क्या है? तो ये दोस्तों कार्बन के अपरूप है, है ना।
एसिटिक अम्ल का आयु पीएससी नाम क्या है? इसका जो सही आंसर है एथेनाइक अम्ल, ठीक है, ये याद रखिएगा। इस प्रकार के सवाल एग्जाम में आपको डायरेक्ट देखने को मिलेगा दोस्तों। दोस्तों ये सबसे भी भी आई प्रश्न है, ठीक है, ये आप समझ लीजिए। आई यू पी एस सी नामकरण एक दो ठो आता ही आता है, दोस्तों याद कर लीजिएगा। आगे देखिए, चीनी का सूत्र क्या है? तो इसका जो सूत्र होता है C twelve H twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven, याद रखिएगा, ठीक है। ग्लूकोज के एक अणु में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं? तो छह परमाणु होते हैं। प्रोपेन की आणविक संरचना निम्नलिखित में से कौन है? तो इसका जो सही आंसर है सी थ्री एच एट, ठीक है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो मिलते रहे दोस्तों। दोस्तों आप लोगों को जल्द और भी चैप्टर का एमसीक्यूज कराया जाएगा दोस्तों। इसी चैनल पर बने रहिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी और भी छात्र इस वीडियो को देख पाएँ, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।